निवेदन सामे आवियू संपत्ती वहेचुनी मुद्धे पी एम मोधी ना हुमला वच्चे साम पित्रोडानू आम्मोटू निवेदन कॉंग्रेस नाने ता साम पित्रोडा ए वारसागत टेक्स नो राग छेडियो अमेरिकानी जम भारत मा पण लाग वोजू ये वारसागत टेक्स साम पित्रोडा ए आनिवेदन आप्यू छे साथे जणाव्यू छे क्या अमेरिका मा दस अबजनी संपत्ती होई तों रुत्यू बाद 55 टका सरकार मा जाई छे अने मात्रप स्ताडिस्ट का संपत्य बाड को ने मड़े छे आ काईदा थी जमनी पासे बदू संपत्ती छे ते जनताने आप फी पड़े छे आ खुब ज रोचक काईदों छे जिमने खुब गमे छे साम पित्रोडा हे आनिवेदन आप्यू छे टोवेदन गणा संपत्राओ स्टाओ अग्यी जमने च्ले में लिवेदन ने लिए ऑ्निवेदन अट ने लिए भी अजिए ट। अप्यू कि अजिए अग्या हुआ लू जा थे लोट ते वी जए एलू आटी अटाने बड़ेदे how can you do that okay it's not physically possible to do that but you can say the future policies would be such that this particular group cannot be into everything there is a monopoly act in America also you know we have to make sure that few people become so rich that they begin to run government we have to make sure that's the requirement in democracy everywhere in the world nothing wrong in being rich nothing wrong in accumulating wealth but to what point let me tell you in America there is an inheritance tax so if let's say one has 100 million dollar worth of wealth and when he dies he can only transfer probably 45% to his children 55% is grabbed by government now that's an interesting law it says you in your generation made wealth you are leaving now you must leave your wealth for public not all of it half of it which to me sounds fair in India you don't have that if somebody is worth 10 billion and he dies his children get 10 billion public get nothing and law says you get half of it public gets half of it so these are the kind of issues people will have to debate discuss अप्रेश अप्रिश अप्रेश अप्रेश प्रेश कॉंग्रेस नी नजर चे देशनी जनता कॉंग्रेस ने तक नहीं आपे जो थोड़ा बहुत स्त्रीधन होता है गहने जेवर होते हैं कॉंग्रेस उनकी भी जाज कराएगी यहां सरगुजा में तो हमारी आदिवासी बेने चंद्नबा पहनती हैं हंसूली पहनती हैं हमारी बेने मंगल सुत्र पहनती हैं कॉंग्रेस यह सब आपसे छीनकार वो कहते हैं हम इकवली डिस्टिबूट कर देंगे अब आपको मालूम है ना वो किसको देंगे मालूम है ना किसको देंगे आपसे लूट करके किसको देंगे मालूम है ना मुझे कहने की जर्वत है क्या क्या यह पाप करने देंगे क्या आप और कहती है कॉंग्रेश सत्ता में आने के बाद ही वो एक के बाद ऐसे क्रांती कारी कदम उठाएगी अरे ये सपने मत देखो देश की जनता आपको ऐसा मोका नहीं देगी साथ यो कॉंग्रेश पार्टी के खतरनाक इरादे एक के बाद एक खुल कर सामने आ रहे साम पित्रोडाना निवेधन पर हवे राजनीती गर्माय शे साम पित्रोडाना निवेधन पर केंधरी अगुरूम मन्तरिय अपने प्रहार करया केंद्री अग्रुमंत्रिया कहूं के पित्रोडा ना निवेदन थी कॉंग्रेस नो इरादो खुल्लो पड़ी गई वशे कॉंग्रेस पार्टी आजे बेनकाप थे गई छे कॉंग्रेस ना मेनिफेस्टों मा साम पित्रोडा नी महत्वनी भूमी का छे कॉंग्रेस मेनिफेस्टों मा थी आमुद्दो परत ले अथवा बात नो स्विकार करे पित्रोडा ना निवेदन ने देश नी जनता गंभीरता थी ले तेवी पन्तम ने अपील करी कॉंग्रेस पाटी सेम पित्रोडा के बयान के बाद कंप्लीटली एक्सपोज हो गई सबसे पहले गोशना परत्र में सर्वे मनमोहन सिंग का पुराना बयान जो कॉंग्रेस की लेगसी है कि हम देश के संसाधन पर सबसे पहला अधिकार माइनोरिटीज का मानते हैं और अब इनके मैनिफेस्टों बनाने में जिनकी एहम भूमिका है वो साम पित्रोडा का बयान की संपती के बटबारी पर विचार होना चाहिए अमिरिका का हवाला देते हुए इन्हों ने कहा कि 55 प्रतिसत संपती सरकारी खजाने में जाती है अब जब प्रदान मंत्री जी ने ए मुद्दा उठाया राहूल गांधी सुनिया गांधी और पूरी कॉंग्रेस बैक फूट पर आई कि हमारा मकसद ये नहीं है परन्तु आज साम पित्रोडा जी के बयान ने कॉंग्रेस का मकसद देश के सामने स्पष्ट कर दिया है वो देश के जनता की निजी संपती का सर्वे करकर निजी संपती को सरकारी खजाने में डाल कर जो उन्होंने यूपीये के सासन में तै की थी प्रायोरिटी कि देश के संसाधन पर सबसे पहला अधिकार माइनोरिटी और उसमें भी मुसलिम लोगों का है उस प्रकार से इसका बटवारा करने चाहती है मैं मानता हूँ कॉंग्रेस पार्टी या तो अपने मैनिफेस्टों से इस बात को विड्रो करे या उन्होंने स्विकार करना चाहिए कि यही उनका मकसद है और देश की जनता को भी मैं अपील करना चाहता हूँ इनके महतपून निति निर्धारन करने वाली लोगों की टीम के मुखिया सेम पितोड़ा के बयान को देश की जनता घंबीरता से ले इनके मन में छूपी भी मनसा क्या है आज बहार आ गया है इसका कोग्डिजन्स इसका संग्यान देश की जनता ने लेना चाहिए और कॉंग्रेस पार्टी अगरे नहीं करना चाहती तो अपने मैनिफेस्टों से सर्वे की बात को विड्रो करना चाहिए ये गोशीत करना चाहिए हमारी priority minority नहीं है हमारी priority गरीब है जो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जीने का है देश के संसाधन पर सबसे पहला अतिकार देश के घरीब का दलित का आदिवासी का और पिछडे का है मैं मानता हूँ देश की जनता ने आवाज जानने खतम कर्वानों प्रयास करी रही चे लोको दिवस रात मैंनत करी कमानी करे चे तेमणे या प्रतिक्रिया आपी चे इस देश में मैं आपको बता रही हूँ कि जिस तरीके से राहूल गांधी जी बोल रहे है कि महिलाओं का सोने का भी माप तोल होगा किसके पास कितना सोना है और आम लोगों के पास किसके पास कितनी प्रॉपर्टी है और उसका भी हिसाब किया जाएगा अगर हद से जादा हो अगर उनकी मेनत की जिन्दगी भर की कमाई अगर दूसरों में बाट दी जाएगी तो मुझे लगता है कि आम लोग जो खुन पसीने से अपनी संपत्ती और अपना सोना अपना घर अपना बार बनाते हैं मुझे लगता है ये सब चीजों में कॉंग्रेस जिस तरीके से पेश कर रही है कि हुकुम साही आने वाले समय में वो कॉंग्रेस और राउल गांदी जी करेंगे योपीना नायब मुख्यमंद्री ए पित्रोडा ना निवेदन निनिन्दा करी साम पित्रोडा नो निवेदन कॉंग्रेस नी आंतरीक रणनीती नो भाग छे देशनी जनता आगा मी समय मात तेनो जवाब आप छे पित्रोडा का जो बयान है वास्तम में ये कॉंग्रेस पार्टी की जो अंदरूनी रणनीत है उसका हिस्सा है मुझे लगता है ऐसे समय में बयान आया है जब देश में इस बात की चर्चा चल रही है कि कॉंग्रेस पार्टी लोगों की गहनों की संपत्ति की जाच कराकर उस पर कबजा करेगी उसको डिस्टिब्यूट करेगी और ऐसे लोगों को डिस्टिब्यूट करेगी जिन लोगों ने हमेशा हिंदुस्तान को तबाह करने का काम किया है हम इसकी गोर निंदा करते हैं और देश की जनता आने वाले समय में कॉंग्रेस पार्टी को इसका खामेजा जरूर भुगदाईगी आप कितना कहते रहिए समविधान को खत्रा है आप कितना कहते रहिए कि जो इस सरकार रहेगी तो समविधान और लोगतंत खत्रे में आ जाएगा आप उस लीडर के लिए ये बात कह रहे हैं जिस लीडर ने कि लोगतंत के मंदिर में मठ्था टेक करके सम्विधान को अपने सीने से लगा करके और देश के सुशासन के सफर को आगे बढ़ाया उसके बारे में आप इस तरह के दुश परचार करना है इस चुनाओं में परचार कम है उनका दुश परचार जादा है इस एलेक्शन में वो कंपेंड कम करना है कन्फ्यूजन क्रियेट करने की कांस्परेशी और किर्मिनल कांस्परेशी में दादा लगे हुए है कुसान पित्रोडा ना लईने हवे राजमीती मा अलग अलग बडांग देखाय रहा छे साम पित्रोडा मुद्दे कॉंग्रेस से हाथ खंखेर ली दा बिरासट टेक्स मुद्दे कॉंग्रेस पित्रोडा नी साथे नहीं जयराम रमेशे आ बात कही छे पित्रोडा ना निविदन मुद्दे जयराम रमेशे सूशल मीडिया साइट एक्सपर पोस्ट करी लख्यों के ध्यान भटकावानो आ इरादा पुर्वक्नों प्रयास छे अमेरिकारी जर्म विरासत काईदानी हिमायत करी पित्रोडा है जे निविदन ने लईने भाज़ा पे कॉंग्रेस ने गेरी छे तो हवे कॉंग्रेस से हाथ अधर कर्या छे क्वंखर के लुक्ष 및 इस था प्रीमार अधर प्रीमार प्रीमार प्रीज कोईरादीख करीष तो मुझाए। तुसाम पित्रोडाना निविदन ने लाई ने हवे भाजो पेजे वड़ता जवाब आपया, कॉंग्रेस ने तो अपने हाथ अधर कर लिए, उन्हों ने तो अपना पीछा छुडवा लिया, जो निविदन साम पित्रोडा ने दिया है, इसकी एसर इलेक्शन में कैसे दिखेगी? कॉंग्रेस के जो इंडियन ओवर सीज कॉंग्रेस के नेता है, बड़े नेता कहे जाते हैं सम्पित्रोडा और अक्सर वो इस तरह के विवादित बयान देते हैं, जिससे कॉंग्रेस पार्टी मुश्किलों में खड़ी होते दिखाई देती हैं. अब से एक से डेड़ महीने पहले हमने दिखा था यही सम्पित्रोडा हैं जिन्होंने एवियम को लेकर एक सवाल उठाया था और बाद में कॉंग्रेस पार्टी के फजियत होई थी. और आज एक बार फिल से विरासर टेक्स को लेकर अमेरिकी खानून का हवला देकर वो इस तरह से बाते करतों में दिखाई दे रहे हैं. अगर देखें हम ऐसे समय में सैंपित्रोडा का बयान कही न कहीं कॉंग्रेस पार्टी को और जटके में डालने का काम कर रही है और जि कॉंग्रेस या तो अपने मैनिफेस्टों को चेंज करें या पिर ये मान कर चले कि जिस तरह से बीजेपी कॉंग्रेस पर आरोप लगा रही है वो सब कुछ सच है यानि कि कॉंग्रेस पार्टी ने जिस तरह से कहा है कि अगर आने वाले समय में कॉंग्रेस की ज़रकार दे अगर के तुलना के जाए तो बहुत जादा अंतर है जमीन आस्मान का अंतर है और ऐसे में अमेरिकी कानोन को भारत पर थोपना कहीं न कहीं अब कॉंग्रिस पारटी को मुश्किलों में डालता हुआ दिखाई दे रहा है यही वो सबसे बड़ी बात है जो अब बेजेपी के चाहे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हों आमेशा हों या फिर कोई भी नेता हों इस तरह से सवाल उठा रहे हैं दोसरे तरफ देखा जाए राहूल गांधी अब यह कह रहे हैं कि बेजेपी यह मांग चुकी है कि अब लोगसभा चुनाओ 2024 बेजेपी के हाथ से निकल च रही है वो कहीं न कहीं आने वाले समय में देखा जा रहा है कॉंग्रेस पार्टी को इससे ठीक वैसा ही नुकसान देखना पड़ेगा जैसे आप से कुछ वक्त पहले सेंपे द्रोदा ने एवियम को लेकर सवर उठाया था तो अभी माहौल गर्माता जा रहा है कॉंग्रे भी लगाकर लोग बैटे हैं कि आने वाले समय में इस तरह के जबाब भी कॉंग्रेस पार्टी के तरफ ते जारी किया जा सकते हैं जी धनिवाद जानकारी देने के लिए तो कॉंग्रेस हवे आगर ना समय मां डेमेज कंट्रोल मां टो उत्रे तो नवाई नहीं कारण कि आफ फरी एकवार आप्रकार नों निवेदन जे सामे आभ्यूचे तेने लईने कॉंग्रेस नी जनता मां विश्वस्नियता घटी शके छे सिधा जो ये कॉंग्रेस नी पत्रकार परिशद मां पेट में दर्द तो हो रहा है मन में कौतु हल तो मचा हुआ है क्योंकि इस देश का किसान 27 रुपए रोज का कमाएगा इस देश की 20 परसेंट आबादी 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करेगी लेकिन मोदी जी के मित्र तो 1600 करोड रुपए रोज के कमाएगे तो पेट में दर्द तो होना स्वाभाविक है असलियत तो ये है कि नरेंद्र मोदी जी ने अपनी नाक के नीचे 10 साल के अपने शासनकाल में दो हिंदुस्तान बनाए हैं दो भारत बनाए हैं दो देश बनाए हैं एक देश जहां पर डबडबाई आखों से सबजी बेचने वाला कहता है मेरी गुजर नहीं हो रही है एक देश जंपतीना एक्सरे ने मुद्देर राहूल गांधी एनिवेदना आप्यों छे एक्सरे शब्दनो प्रयोग करयो तो आखु भाजक उभू थाए गयो मात्र अन्याई केटलो छे तनू टेस्ट करवानू कहो तो भाजब गभरायो देश ने तोडवानी वहजवानी कोशिश था ही रही छे एक्सरे थी ने मुटका लोकों ने खबर पड़शे कि तमारी भागीदारी केटली छे जे देश भक्त चे एतने संपतीना एक्सरे नी वाद सारी लाग भी जोईए मगर आप देखिए नाशनल मीडिया को देखिए नरेंडर मोदी को देखिए जैसे ही मैंने एक्सरे की कशक्त प्रयोग किया मैंने सिर्फ ये कहा कि टेस्ट करते हैं अन्याय कितना है सारे के सारे खड़े हो गए देश को तोड़ने की कोशिश हो रही है देश को बाटने की कोशिश हो रही है एक्सरे से क्या बटेगा कैसे बटेगा एक्सरे से सिर्फ 90% को ये पता लगेगा कि उनके भागीदारी कितनी है अब सारे के सारे देश भक्तों को ये अच्छा लगना चाहिए